हलो एवरीवन नवरतन डशोई में मैं डॉक्टर लता आपका स्वागत करती हूँ आज हम जानेंगे कि बिना पल्स ऑक्सीमिटर के घर में ही आप ऑक्सीजन की मात्रा को कैसे चेक कर सकती है यह एक ऐसी जानकारी है जो लाइफ में हमेशा आपको काम आएगी इसलिए इसे शेयर जरूर कीजिएगा जिससे यह सभी तक पहुँच सके जैसा कि आप देख रहे हैं मार्केट में ऑक्सीमिटर की बहुत मारा मारी है हजार रुपे में मिलने बाला ऑक्सीमिटर दो हजार रुपे का मिल रहा है और गाउं बगेरा में भी ऑक्सीमिटर आसानी से नहीं मिल पाते हैं तो ऐसी कंडिशन में आप इस टेस्ट के थूँ यह पता लगा सकते हैं कि आपके सरीर में ऑक्सीजन का परसेंटेज कितना है आज हम आपको बिना परस ऑक्सीमिटर के ही ऑक्सीजन के परसेंटेज को नापने के दो तरीके बताएंगे इन्हें बिलकुल एक्यूरेट तो नहीं कहा जा सकता है लेकिन काफी अत्तक इससे हम अंदाजा लगा सकते हैं कि पेशेंट के सरीर के अंदर ऑक्सीजन की मात्रा कितनी है तो इसमें सबसे पहला तरीका है रोथ स्कोर का यह एक ऐसी टेक्नीक है जिसमें हमें एक गहरी सांस लेनी होती है फिर हमें उस सांस को छोड़ना है फिर दोबारा एक गहरी सांस लेनी है और एक से तीस तक counting करनी है अगर आप एक से तीस तक counting कर पा रही है तो इसका मतलब है कि आपके शरीर में oxygen बिल्कुल normal है oxygen का level कम नहीं है और अगर आप यही counting 7 से 10 के बीच में कर पा रही है तो इसका मतलब है कि आपके शरीर में oxygen 95% से 90% के बीच में है और अगर आप 7 से भी कम count कर पा रही है तो इसका मतलब है कि आपकी जो oxygen का level है वो 90% से भी कम है तो इस इस्तिती में आपको डॉक्टर को दिखाना होगा मैं आपको करके बता देती हूँ ये देखिए इस तरह हमें एक गहरी सांस लेनी है इसको छोड़ देना है फिर एक गहरी सांस लेनी है और इस तरह से अगर इस तरह से हम पूरी काउंटिंग कर पा रहे है इसका मतलब है oxygen level विलकुल हमारा नॉर्मल है और अगर एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो इतना ही कर पा रहे है इसका मतलब है कि हमारे सरीर में oxygen का percentage 95-90 के बीच में है और अगर हम एक दो तीन चार पांच इतना ही काउंट कर पा रहे है इसका मतलब है कि हमारे सरीर में oxygen 90% से भी कम हो सकती है एक दूसरा तरीका और है जिसमें हमको सांस को रोकना होता है अगर आप 7-8 सेकिंड तक ही सांस को रोक पा रहे है तो इसका मतलब है कि आपके सरीर में oxygen का percentage 95 से कम है और अगर आप केबल 5 सेकिंड तक ही सांस को रोक पा रहे है तो इसका मतलब है कि आपके सरीर में oxygen 90% से भी कम हो सकती है एक बात और, पेशेंट को देखकर भी हम काफी अत्त की अंदाजा लगा लिते हैं कि पेशेंट के सरीर के अंदर ऑक्सीजन का परसेंटेज कितना है जब सरीर में ऑक्सीजन कम होने लगती है तो होटो का रंग नीला पड़ जाता है हाठ पैर के नापूनों का रंग भी नीला होने लगता है चहरा नीला सा दिखने लगता है सांस फूलने लगती है इस तरह के पेशेंट से कभी अगर हम पूचते हैं कि आप कैसे हो, आपको क्या परेशानी है तो वो आपके इस तरह की सवालों का भी एक सीधे sentence में जवाब नहीं दे पाता है उसकी सांस फूलने लगती है इससे हमें पता लग जाता है कि उसके सरीर में oxygen काफियत तक कम हो गई है oxygen के लेविल को घर में ही रेकर बढ़ाने के घरेली उपायों का मैं आपके साथ पहले ही video शेयर कर चुकी हूँ आप उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख सकते हैं और oxygen के अचानक से कम हो जाने का क्या कारण होता है ये video भी में आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ वो भी आपको हमारे channel पर देखने के लिए मिल जाएगा बस इस कठिन समय में आपसे यही मेरी एक request है कि इस video को आप जादा से जादा शेयर कीजिएगा क्योंकि ये एक छोटी से जानकारी किसी के लिए बहुत बड़ी मदद साबित हो सकती है थेंक यू